ये वीडियो एजुकेशन पर्पस के लिए है, तो वीडियो को पूरा देखिए, आपको यहाँ से कुछ नई जानकारी मिलेगी जो आपको हर एक पेनी स्टॉक के अंदर काम आएगी। तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए और ये वीडियो पूरा देखिए, लाइक ज़रूर कीजिए। यहाँ पर देखिए फ्यूचर रिटेल का ये स्टॉक दो रुपये इकतालीस पैसे के ऊपर आ चुका है। यहाँ पर अभी तो इसकी जो ट्रेडिंग है वो क्लोज़ हो चुकी है, समझ लीजिए यहाँ पर क्लोज, लेकिन एक महीने पहले ये दो रुपये पर था, वहाँ पर लोअर सर्किट लग रहे थे। उस टाइम कुछ नए इन्वेस्टर्स ने यहाँ पर इन्वेस्ट भी कर लिया होगा बिना कुछ सोचे समझे, बिना कुछ एनालाइज किए ही। तो यहाँ पर वीडियो को पूरा देखिए। सबसे पहले करना क्या है, ऑल टाइम ओपन कर लेना है, उसके बाद चेक करना है ये कंपनी लिस्टेड हुई थी उस टाइम कहाँ पर था इसका प्राइस। देखिए यहाँ पर ये कंपनी यहाँ पर लिस्टेड हुई थी, तो इसका प्राइस देखिए 150 से ऊपर है 2016 में, 150 से ऊपर है। ये पॉइंट आपको याद रख लेना है। प्रमोटर्स ने अपनी होल्डिंग इस टाइम तो बहुत कम कर ली है, उस टाइम यहाँ पर 80% या 90% प्रमोटर्स की होल्डिंग होगी 2016 में, लेकिन इस टाइम देखिए प्रमोटर्स ने अपना सब कुछ सेल कर दिया, बहुत कम है। यहाँ पर कितना परसेंट है देखिए 14%, बहुत ही कम, बहुत नेगेटिव है। तो हम इस स्टॉक को इस वाले पॉइंट के ऊपर तो बाय नहीं करेंगे। अगर प्रमोटर्स की होल्डिंग 50% होती या फिर 45% होती तो इस वाले पॉइंट के ऊपर हम इन्वेस्ट कर सकते थे, लेकिन प्रमोटर्स की होल्डिंग तो 20% से भी कम है, तो इसको हम इग्नोर कर देंगे। कभी ऐसे पेनी स्टॉक के अंदर इन्वेस्ट नहीं करेंगे जिसके प्रमोटर्स की होल्डिंग कम है, अपनी पहली प्राइस से बहुत कम, और प्रमोटर्स ने भी अपना हिस्सा सेल कर दिया, तो समझ लीजिए इस वाले पॉइंट के ऊपर प्रमोटर्स ने अपना अच्छा खासा प्रॉफिट बुक कर लिया। उसके बाद दूसरा रूल मैं आपको बता देता हूँ, ये वॉल्यूम, वॉल्यूम को चेक करना है। पेनी स्टॉक है कोई बात नहीं, 1 लाख से ऊपर का वॉल्यूम तो होना ही चाहिए। अगर कोई बड़ी कंपनी है तो 50,000 का वॉल्यूम भी चलेगा, लेकिन यहाँ पर चेक करना है अपर सर्किट और लोअर सर्किट नज़दीक नज़दीक तो नहीं है, उसको भी चेक कर लेना है। अगर 2 पैसा ऊपर नीचे है तो समझ लीजिए बहुत रिस्क है। अब फंडामेंटल में देखना क्या है, E P S, E P S earning per share, ये तो नेगेटिव है। कितना नेगेटिव है, 81 रुपीज़। तो एक शेयर बाय करोगे तो आपको बहुत लॉस ही होगा, क्योंकि ये ही नेगेटिव है, समझ लीजिए। तो इसको हम क्या कहेंगे, नेगेटिव।
आरओई बहुत ज़्यादा है, लेकिन ईपीएस क्यों नेगेटिव है, तो ये आरओई भी नेगेटिव हो गया। इस तरीके से समझना है। मार्केट कैप बहुत कम है, चलो मान लेते हैं मार्केट कैप बहुत कम है, लेकिन इसका पी बिल्कुल ज़ीरो है, इसका तो कोई डेटा ही नहीं है, तो ये भी फेल हो गया। उसके बाद यहाँ पर डेट, ये नेगेटिव, डिविडेंड नहीं मिलता है, फेस वैल्यू, सब कुछ यहाँ पर नेगेटिव। अब जो इसके अंदर इन्वेस्ट करेगा वो तो लॉस में जाएगा ही, इतना देखने के बाद। फिर भी इन्वेस्ट करते हैं, जो नए इन्वेस्टर है वो इन्वेस्ट करते हैं, क्योंकि उनको जानकारी नहीं होती सच्ची। वो सिर्फ राइट इश्यू आए, ये कंपनी बहुत भागेगी, अरे ऐसा कुछ नहीं है, देखना ज़रूरी यहाँ पर है फाइनेंशियल। यहाँ पर देखिए कंपनी रेवेन्यू कितना जनरेट करती थी, देखिए बहुत बड़ी कंपनी बीस हज़ार करोड़ का रेवेन्यू जनरेट करती थी। रेवेन्यू यहाँ पर कम हो चुका, समझिए इसके अंदर इन्वेस्ट नहीं करना है। अब प्रॉफिट की बात, तो देखिए यहाँ पर अगर ये इस वाले पॉइंट को हम इग्नोर कर दे तो इससे पहले किसी ने इन्वेस्ट किया होगा, तो यहाँ पर देखिए गिर तो रहा है, ये तो नेगेटिव है, फिर भी यहाँ पर देखिए 2020 में किसी ने इन्वेस्ट, 2020 के बाद किसी ने इन्वेस्ट किया होगा, वो क्या देखकर इन्वेस्ट किया, समझिए नेगेटिव तो यहाँ पर ही है। उसके बाद नेटवर्क देखिए तो ये भी नेगेटिव है, कब ये जीरो हो जाए किसी को नहीं पता। यहाँ पर गिर रहा है, देखिए साल कौन सा चल रहा है, जूम करके आपको दिखा रहा हूँ, 2021। तो 2022 में आप क्यों इसके अंदर इन्वेस्ट करोगे, ये तो 2024 चल रहा है। अब यहाँ पर देख लीजिए, इसका एक साल का कर दिया। अब यहाँ पर टच करेंगे, अगर कोई दूसरा एप्लीकेशन है एंजल वन, तो उसमें थोड़ा सा अलग इंटरफेस होगा, ये ग्रो एप्लीकेशन है। ये देखिए यहाँ पर 2021 3000 करोड़ का यहाँ पर लॉस है, 3000 करोड़ का यहाँ पर लॉस हो चुका है इस कंपनी को 2021 की बात। तो 2022-23 में जो इसके अंदर इन्वेस्ट करेगा वो यहाँ से कैसे रिटर्न लेगा जब कंपनी ही लॉस में है। उसके बाद देखिए बैलेंस शीट को ओपन कर लिया, यहाँ पर, पर हम देखेंगे नॉन करंट एसेट्स, उसके बाद करंट एसेट्स। तो यहाँ पर देखिए ये थोड़ा सा कम हुआ है, लेकिन ये तो एक साल में ही यूज़ होगा नॉन करंट एसेट्स। यहाँ पर ये तो कम नहीं हो रहा, थोड़ा सा कम हुआ है, लेकिन ये सिर्फ एक पॉइंट नहीं है, मैं आपको बता देता हूँ। ये सिर्फ यहाँ पर ये बढ़ चुका है, लेकिन यहाँ से पता नहीं चलता क्योंकि ये एक साल का ही है। यहाँ से साफ पता चल जाता है जब प्रमोटर्स अपनी होल्डिंग को इतना सेल कर चुके हैं तो ऐसी कंपनी के अंदर इन्वेस्ट करोगे तो आपको क्या मिलेगा। देखिए कुछ मिलने वाला है नहीं। ऊपर से ये वाला पॉइंट देख लीजिए, यहाँ पर 150 से ऊपर था और ये ये वाला पॉइंट देखिए, यहाँ पर ये स्टॉक पाँच रुपये से कम, तो प्रमोटर्स ने यहाँ पर ही अपनी सेलिंग कर दी होगी। हो सकता है ये हंड्रेड पर ही सेल करके निकल चुके होंगे, ऐसा अंदाज़ा लगा लेना है खुद ही, क्योंकि जो स्टॉक गिर जाता है उसमें प्रमोटर्स नहीं होते, कंपनी लॉस में है, तो समझ लीजिए कोई फ़ायदा नहीं इन्वेस्ट करके, आपको लॉस होगा। तो ये वीडियो एजुकेशन पर्पज़ के लिए थी, तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। ये लेटेस्ट न्यूज़ है इसकी। अब ये कब चलेगा कोई नहीं बता सकता, नहीं बता सकता।